क्या दोस्तों आपको भी ये मेरी ड्राइंग देख के हंसी आ रही है कि भाई साहब ये क्या बना दिया? तो मैं आपको बताना चाहूँगा, हाँ मेरी ड्राइंग थोड़ी बुरी ज़रूर है, बट मैं आपको ये चीज़ वादा ज़रूर कर सकता हूँ कि इसी ड्राइंग से जिसके ऊपर आप हंस रहे हैं, इसी के ऊपर मैं आपको पूरी journal entry सिखा सकता हूँ, बिगिनर से लेकर एक एडवांस लेवल तक। टफ से टफ journal entry है आप इसी ड्राइंग से सॉल्व कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, ये कोई मजाक नहीं है, ये बिल्कुल सच है। इसी ड्राइंग से मैं आपको पूरी तरीके से पूरी journal entry सिखा सकता हूँ। ये बेसिकली एक अच्छा सा एक बड़ा सा रूल है जो आप अगर एक बार समझ लेते हैं तो आपको journal entry टफ से टफ journal entry भी पास करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। बट शर्त सिर्फ एक है कि आपको ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा बिना स्किप किए, तभी आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल पाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। Who is the father of accounting? दोस्तों इस सवाल का जवाब है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि accounting के पिता किसको माना जाता है, और इसका जवाब जो भी सही देगा उसको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा सॉर्ट आउट। बट याद रखें दोस्तों, जो विनर है उसको random comment picker dot com से पिक किया जाएगा और रैंडमली उसको किसी भी एक विनर को पिक किया जाएगा और फिर को उसको मिलेगा सॉर्ट आउट real education की तरफ से नेक्स्ट वीडियो में। उसके लिए स्टे ट्यून जरूर करना। और अब बात कर लेते हैं आपके मेन जनरल की। दोस्तों journal entry की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक्स बता देता हूं जो आपके लिए ज़रूरी है। जिस प्रकार से अगर आपको कभी भी मैथ सीखनी हो, यानी आपको गणित सीखनी हो, तो आपके लिए वन टू थ्री फोर आपको आना ज़रूरी है, मतलब आपको काउंटिंग आनी ज़रूरी है, वो मैथ्स का बेसिक होता है। जिस प्रकार से अगर आपको English सीखनी हो तो English सीखने के लिए आपको ए बी सी आना चाहिए। अगर आपको ए बी सी अल्फ़ाबेट नहीं आ रहे हैं तो आप English कभी नहीं सीख सकते, क्योंकि ये इसका बेसिक है। तो उसी प्रकार से दोस्तों अगर आपको अकाउंट सीखनी है ना, तो आपको अकाउंट्स में जनरल आनी चाहिए। अगर आपको जनरल नहीं आ रही है तो आप अकाउंट्स में कुछ भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये इसका बेसिक है और जो भी ट्रांजैक्शन होता है उसकी पूरी डिटेल से वो आपको जनरल से ही मिलती है। तो ये चीज़ आपको जान लेना ज़रूरी है कि जनरल है वो बहुत बड़ा बेसिक है। अगर आपका जो बेस है वो कमज़ोर होगा तो बिल्डिंग तो धड़ाम से नीचे गिरेगी ही ना, फिर आप कैसे बैठ पाएंगे उसमें। तो ये आपको हमेशा याद रखना है, जनरल है वो सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है आपके पूरे अकाउंट्स का। तब बात कर लेते हैं कि आखिरकार ये किस तरीके से होता है और क्या सिस्टम रहता है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं, journal entry ये दोस्तों हम जो करते हैं इसको हम कहते हैं डबल एंट्री सिस्टम से। दोस्तों हम जो accounting कर रहे हैं 11th class में, आपकी जो पूरी accounting है वो डबल एंट्री सिस्टम के ऊपर बेस्ड है। अगर आपको नहीं पता कि डबल एंट्री सिस्टम क्या है तो दोस्तों आप इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं कि डबल एंट्री सिस्टम क्या होता है, तो वहाँ पे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। बट जो हम यहाँ पे कर रहे हैं ये आपकी 11th class में पूरा, ये आपका पूरा डबल एंट्री सिस्टम ही है। इसको आप धीरे धीरे जैसे समझते जाएंगे आपको पूरा पता ही चल जाएगा कि डबल एंट्री सिस्टम कैसे काम करता है। पूरी डिटेल आपको आपके इसी क्लास में मिल जाएगी। तब दोस्तों यहाँ पे जब भी हम डबल एंट्री सिस्टम का उपयोग करते हैं तो हमें हमेशा दो साइड से वो आपकी इफेक्ट होती है। मतलब अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो मैं आपको बता दूं आपके जो दो पक्ष है वो दो पक्षों के ऊपर इफेक्ट पड़ता है। तो यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों जो दो पक्ष रहते हैं वो कौन-कौन से हैं मैं आपको बता देता हूँ। पहला पक्ष रहता है वो दोस्तों रहता है डेबिट। डेबिट को हम प्रेजेंट करते हैं डीआर से, और सेकंड पक्ष रहता है वो रहता है क्रेडिट। क्रेडिट को हम पक्ष कर प्रेजेंट करते हैं सीआर से। तब यहाँ पे आप देख सकते हैं जब मैं इसको जूम आउट कर रहा हूँ, स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ, तब यहाँ पे आपको एक चीज़ बता दूँ, जब भी आप कोई भी accounting करते हैं, जब आप किसी journal entry के ट्रांजेक्शन को अगर आप पास करते हैं journal entry, तो यहाँ पे आपके दोस्तों जो रूल्स है वो दो रूल्स रहते हैं। सबसे पहला रूल्स रहता है जिसको हम कहते हैं ट्रेडिशनल रूल्स। जो ट्रेडिशनल रूल्स है वो दोस्तों यहाँ पे आपको हमेशा याद रखना है, जो आपके पहले वो आप पढ़ते थे वो ट्रेडिशनल रूल्स थे, उनको फॉलो करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो बताने वाला हूँ मॉडर्न अप्रोच। जो मॉडर्न अप्रोच है वो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ईजी है आपके ट्रेडिशनल रूल्स से, और इसमें आप कंफ्यूज कभी नहीं होंगे, जिसको जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं आपके लिए मॉडर्न अप्रोच का एक चार्ट तैयार कर रहा हूँ। यहाँ पे मॉडर्न अप्रोच करने के लिए आपको एक बस डायग्राम याद होना चाहिए जिसका नाम है स्टार। और अगर आप इस डायग्राम को अच्छे तरीके से समझ लेते हैं तो दोस्तों आपके लिए journal entry पास करना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। यहाँ पे मेरी ड्राइंग है वो थोड़ा दोस्तों काफ़ी अच्छी नहीं है, बिल्कुल सी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, बट फिर भी आप इसको समझ सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे स्टार में पहले नंबर पे मैं लिख रहा हूँ ए। ए का मतलब होता है दोस्तों एसेस्ट, और एसेस्ट यानी संपत्ति, और ई, ई यानी एक्सपेंसेस। इसको मैं हिंदी में इसलिए बोल रहा हूँ जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो आसानी से समझ सकें। अब यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एल, एल यानी लाइबिलिटीज़, आई यानी आपकी दोस्तों होती है इनकम, और सी यानी आपका होता है कैपिटल। तब दोस्तों देख सकते हैं ये जो स्टार है, अगर आपने इसको याद कर लिया, एक बार समझ गए, तो आपके लिए journal entry पास करना बच्चों का खेल बन जाएगा। टफ से टफ लेवल की journal entry आप इसको आसानी से पास कर सकते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली इनके दो ग्रुप बनाएंगे हम। सबसे पहला ग्रुप बनाएंगे जिसका नाम होगा एल आई सी। ये दोस्तों जो एल आई सी ग्रुप है, आपने नाम सुना ही होगा, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, जिसको हम हिंदी में कहते हैं भारतीय जीवन बीमा निगम। दोस्तों जो एल आई सी है, यहाँ से तो आपको डायरेक्टली ग्रुप का नाम याद रह जाएगा, एल आई सी डायरेक्ट। और सेकंड है वो दोस्तों है हमारा ए ई, इसको आपको याद रखना होगा। तब यहाँ पे बात कर लेते हैं, जब भी दोस्तों आपका जो मॉडर्न रूल है वो ये कहता है, या फिर आप कह सकते हैं डबल एंट्री सिस्टम है, उसमें एक चीज़ आपको हमेशा याद रखने लायक वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो ये है कि जब भी आप कोई भी ट्रांजेक्शन लिखते हैं journal entry में, तो आपके जो दो साइड्स प्रभावित होते हैं उन दोनों साइड में एक एक अकाउंट रहता है। जो अकाउंट रहता है वो दोस्तों कौन-कौन से अकाउंट प्रभावित होते हैं ये हमें क्वेश्चन से पता लगाना होता है कि भाई कौन-कौन से अकाउंट के ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है, कौन से अकाउंट को डेबिट करना है, क्रेडिट करना है, वो क्वेश्चन के ऊपर बेस्ड रहता है।
तो दोस्तों उसको समझने के लिए सबसे पहली चीज़ हमें समझना होगा, ये जो मॉडर्न रूल है यहाँ पे जब भी आपकी असेस्ट और आपकी जो एक्सपेंसेज है ये जब भी इंक्रीज होते हैं तब आपको हमेशा याद रखना है इसको डेबिट करना है। डेबिट यानी डीआर, यहाँ पे डीआर से मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ डेबिट को। और सेकंड चीज़ दोस्तों यहाँ पे ये है कि जब भी एलआईसी आपकी बढ़ती है तो यहाँ पे एलआईसी को हमें क्रेडिट से प्रेजेंट कर रहा हूँ मैं। जब भी एलआईसी यानी तीनों में से कोई भी एक बढ़ता है तो आपको उसको क्रेडिट करना होगा। जब भी इंक्रीजमेंट देखने को मिलती है, अगर आपको लाइबिलिटी में इंक्रीजमेंट देखने को मिले या फिर आपको मिले इंक्रीजमेंट देखने को इनकम में या फिर आपकी कैपिटल इंक्रीज हो, तब आपको हमेशा उसको क्रेडिट करना होता है। अगर आप भूल जाए कभी कभार कि भाई एलआईसी को क्रेडिट करना है या डेबिट करना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सी, ये सी से सी आपको याद रह जाएगा। आपको हमेशा नीचे की तरफ देखना होगा तो आपको ये चीज़ याद रह जाएगी कि हाँ भाई ये रहा सी और सी से आपका सी बन जाएगा क्रेडिट। तब बात कर लेते हैं, आखिरकार हमने ये चीज़ समझ गई कि भाई अकाउंट है आपका, अगर ए ई यानी एक्सपेंसेज और एसेट बढ़ने पर हम उसको डेबिट करते हैं तो भाई जब एक्सपेंसेज और ये सब एसेट आपकी अगर डिक्रीज होगी, आपकी कम होगी, तो हम उसको डेफिनेटली क्रेडिट करेंगे। तो उसी प्रकार से दोस्तों आपकी जब एल आई सी है अगर ये बढ़ रही है, हम इसको क्रेडिट कर रहे हैं, तो जब भी ये घटेगी तो इसको हम क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। ये दोस्तों सिंपल सी चीज़ है, हमें सबको ये कॉमन सेंस है, ये चीज़ पता होनी चाहिए। तब बात कर लेते हैं कोई भी एक एंट्री की जिसको हम समझा देते हैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर, जिसको मैंने आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आपके लिए journal entry का एक फॉर्मेट तैयार किया है। सबसे पहला है जनरल ऑफ राम, मैंने ऊपर नाम लिखा है दोस्तों जनरल ऑफ राम, आपको ये लिखना कंपलसरी है ताकि आपका फॉर्मेट है वो कंप्लीट दिखे। तब बात कर लेते हैं यहाँ पे journal entry में दोस्तों पांच कॉलम होते हैं। सबसे पहला कॉलम रहता है वो आपका रहता है डेट का, सेकंड कॉलम रहता है वो दोस्तों आपका रहता है पर्टिकुलर्स का, थर्ड कॉलम रहता है दोस्तों वो रहता है लेजर फोलियो यानी एल एफ का, और फोर्थ कॉलम है वो दोस्तों डेबिट और क्रेडिट का रहता है, फोर्थ और फाइव, जिसको मैंने डी आर और सी आर से प्रेजेंट किया है ताकि स्पेस है वो बच सके। तब यहाँ पे आप देख सकते हैं जब भी डेबिट में यहाँ पे दोस्तों दो कॉलम्स मैंने आपको बता दिए, डेबिट और क्रेडिट। जब भी आपको यहाँ पे दोस्तों दोनों तरफ आपके अमाउंट्स लिखी जाती है, मतलब डेबिट कॉलम की अमाउंट यहाँ पे लिखेंगे, क्रेडिट कॉलम की अमाउंट यहाँ पे लिखेंगे। जैसे कोई एक ट्रांजेक्शन है, मैं आपके सामने बोलता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे मैंने एक ट्रांजेक्शन आपके सामने रख लिया स्क्रीन के सामने, ये दोस्तों क्वेश्चन मैंने तैयार किया है। Ram started a business with sixteen thousand cash. Ram ने अपना बिजनेस स्टार्ट किया सोलह हजार रुपये से। जब राम ने अपना बिजनेस स्टार्ट किया होगा दोस्तों सोलह हजार रुपये में, तो हमें पता होना चाहिए कि दोनों कौन अकाउंट मतलब यहाँ पे आपके इफेक्ट हो रहा है। सबसे पहला तो दोस्तों आपका जो अकाउंट इफेक्ट हो रहा है वो हो रहा है आपका डेबिट और क्रेडिट। बट दोस्तों यहाँ पे डेबिट और क्रेडिट साइड है, ये साइड्स इफेक्ट हो रही है कौन कौन से अकाउंट में। सबसे पहला दोस्तों यहाँ पे जो आपका अकाउंट होगा वो होगा कैश अकाउंट। क्यों? क्योंकि हमने जो बिजनेस स्टार्ट किया है, बिजनेस स्टार्ट करते समय हमको पता होना चाहिए कि भाई बिजनेस स्टार्ट किया है तो डेफिनेटली कैश है वो हमारे बिजनेस में आया है। जब भी दोस्तों कैश आता है, इसको दोस्तों आप देखते हैं, मैं इसको मिनिमाइज कर लेता हूँ। सबसे पहली चीज़ ये हो चुका है मिनिमाइज। तो यहाँ पे दोस्तों जब भी हमारे अकाउंट में, मैं आपको बता दूं, अकाउंट है वो दो इफेक्ट होते हैं। सबसे पहला मैंने यहाँ पे आपको बताया कैश अकाउंट। कैश अकाउंट क्यों इफेक्ट होगा? क्योंकि दोस्तों हमने बिजनेस स्टार्ट किया, पैसे हैं वो हमारे बिजनेस में आए हैं, सो हमारे जो कैश अकाउंट है वो इफेक्ट हो रहा है। और सेकंड दोस्तों जो हमारा अकाउंट इफेक्ट हो रहा है वो हो रहा है कैपिटल। कैपिटल क्यों? क्योंकि हमने बिजनेस स्टार्ट किया है। जब भी हम बिजनेस स्टार्ट करते हैं, जो भी कैश या फिर असेस्ट हम अपने बिजनेस में लाते हैं उनको हम कैपिटल से दोस्तों प्रेजेंट करते हैं। तो ये हमारा सेकंड अकाउंट होगा, वो होगा कैपिटल। अब बात कर लेते हैं कौन सा डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट होगा। तो यहाँ पे मैंने आपको सबसे पहले बता दिया था, जब भी आपकी असेस्ट या फिर बढ़ते हैं एक्सपेंसेस तो आप उसको डेबिट करेंगे। तो यहाँ पे असेस्ट यानी जो कैश आ रहा है वो हमारा क्या है, असेस्ट है, और असेस्ट हमेशा डेबिट होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं असेस्ट है वो हमेशा डेबिट होती है, ये चीज़ मैंने आपको पहले बता रखी है। तब हम इस journal entry को जब करेंगे तो असेस्ट यानी कैश अकाउंट को हम क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। और अब दोस्तों यहाँ पे कैपिटल अकाउंट है, जो कैपिटल अकाउंट है उसको हम क्या कर रहे हैं, क्रेडिट कर रहे हैं। क्यों क्रेडिट कर रहे हैं? क्योंकि मैंने आपको पहले बता दिया था, आप देख सकते हैं L I C, L I C का नियम रहता है जब भी आपकी सी यानी कैपिटल बढ़ती है तो उसको हम क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ पे आपकी कैपिटल क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हम करेंगे क्रेडिट। तब इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे हमारे journal entry के फॉर्मेट को। तो journal entry के फॉर्मेट को ओपन कर लिया है। यहाँ पे सबसे पहले हम लिखेंगे डेट। अगर डेट नहीं दे रखी है तो सबसे पहला हम लिख लेते हैं बाई सीरियल नंबर वन। जो पहला क्वेश्चन है वो हमने, मैंने आपको बता दिया कैश अकाउंट रहेगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कैश अकाउंट। कैश अकाउंट मैंने लिख लिया। फिर यहाँ पे दोस्तों मैं इसको थोड़ा सा इस तरफ ले रखता हूँ। हाँ, अब आपको क्लियरली दिख रहा होगा जो कैश अकाउंट मैंने लिखा है उसको हम क्या करेंगे, डेबिट। मैंने आपको पहले ही बता दिया, जब भी हमारे बिजनेस में असेस्ट इंक्रीज होती है तो उसको हम डेबिट करेंगे। और टू में हम क्या लिखेंगे, इसको टू करेंगे हम किस चीज़ से प्रेजेंट करेंगे, इसको हम करेंगे कैपिटल से, क्योंकि कैपिटल का मैंने आपको बताया था पहले ही कि जब भी कैपिटल इंक्रीज होती है तो उसको हम क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको राइटिंग का थोड़ा इश्यू हो सकता है, बट आप कॉम्प्रोमाइज़ प्लीज़ कीजिए क्योंकि आपको ये चीज़ समझ आ रही है। सो बेसिकली यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि जो डेबिट है, डेबिट के कॉलम में हम डेबिट के अकाउंट लिखेंगे। यहाँ पे इसकी अमाउंट है दोस्तों वो है सोलह हज़ार रुपये। और दोस्तों यहाँ पे जो कैपिटल है, कैपिटल के अमाउंट क्या है, इसकी भी अमाउंट सोलह हज़ार रुपये है। हमारे बिजनेस में ये पूरा है। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ याद रखिए, आपको हमेशा एक लाइन खींचनी होती है जब भी आपका एक ट्रांजेक्शन पूरा होता है तब। बट उस लाइन को खींचने से पहले दोस्तों आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए, आपको एक लिखना होता है नरेशन। नरेशन में क्या लिखना होता है दोस्तों, वो लिखना होता है आपको इस तरीके से। एक नरेशन में आपको हमेशा एक चीज़ आपको बतानी होती है कि आपका जो ट्रांजेक्शन है उसकी थोड़ी सी डिटेल्स आपको बतानी होती है, करीबन एक लाइन में या फिर आप डेढ़ लाइन में अपने बिजनेस इस ट्रांजेक्शन की डिटेल बता सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि Ram started business with sixteen thousand cash, इतना आप लिख सकते हैं। फिर हमारे जो सेकंड दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन क्या है वो देख लेते हैं। दोस्तों जो सेकंड ट्रांजेक्शन है वो ये है कि good sold to Sushil, Sushil को हमने माल बेचा है। तो यहाँ पे कौन कौन से अकाउंट है उनके ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। तो सबसे पहली चीज़ है दोस्तों हमें याद रखना है कि हमारे दो अकाउंट से वो कम से कम इफेक्ट होते हैं। तो सबसे पहला अकाउंट होगा वो होगा सुशील, क्योंकि सुशील का नाम आया है, इसका मतलब ये है कि सुशील को हमने उधार में माल बेचा है। जब भी हम किसी को उधार में माल बेचते हैं तो वो क्या हो जाता है हमारा डेटर्स, और डेटर्स है वो हमेशा हमारा असेस्ट रहता है। जबकि मैंने आपको पहले बताया था जो असेस्ट है जब भी इंक्रीज होती है तब हमें हमेशा क्या करना होता है, आप देख सकते हैं असेस्ट जब भी इंक्रीज होती है तो उसको हम क्या करेंगे डेबिट। तो यहाँ पे दोस्तों हम सुशील को क्या करेंगे डेबिट करेंगे। क्यों डेबिट करेंगे, क्योंकि मैंने आपको बता दिया है कि डेटर्स यानी असेस्ट इंक्रीज होने पर उसको हम यहाँ पे अकाउंट लिख लेते हैं सुशील का, सुशील के अकाउंट को हम करेंगे डेबिट। और दोस्तों सेकंड अकाउंट जो हमारा इफेक्ट होगा वो होगा हमारा जो सेल्स है उसका, क्योंकि यहाँ पे हमने माल बेचा है, हमने माल सोल्ड किया है। तो जब भी हम सोल्ड करते हैं तो हमारा जो सेल्स का अकाउंट है वो दोस्तों डेफिनेटली इफेक्ट होता है उसके ऊपर। तो सेल्स को हम क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पे क्रेडिट करेंगे। सेल्स को क्रेडिट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जो सेल्स है हमारा जो गुड्स है वो दोस्तों हमारी असेस्ट है। जब भी हमारी असेस्ट है दोस्तों वो डिक्रीज होती है तब उसको हम क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ पे सेल्स है वो हमारी असेस्ट थी दोस्तों, असेस्ट जब भी हमारा गुड्स डिक्रीज हुआ तो उसको हमने क्या कर दिया, क्रेडिट कर दिया। सो बेसिकली इसको हम अब क्या लिखेंगे, इस तरीके से लिखेंगे। आप देख सकते हैं जनरल फॉर्मेट में हम आ चुके हैं। जनरल फॉर्मेट के अंदर हम इसको नंबर ट्रांजेक्शन नंबर दो लगाएंगे। ट्रांजेक्शन नंबर दो लगाने के बाद में हम लिखेंगे यहाँ पे सबसे पहली चीज़ लिखेंगे हम यहाँ पे सुशील। सुशील का नाम इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि ये डेबिट होने वाला है। डेबिट क्यों होगा वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि डेबिट होने का इसका रीज़न ये है कि ये हमारा असेस्ट है। तब यहाँ पे असेस्ट जब भी हमारी इंक्रीज होती है तो उसको हमने कर दिया डेबिट। और दोस्तों सुशील अकाउंट लिखने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ सुशील लिखेंगे तब भी चल जाएगा। और टू हम क्या करेंगे, सेल्स। सेल्स इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारा जो असेस्ट है डिक्रीज होने पर उसको हम क्रेडिट करते हैं टू सेल्स अकाउंट। यहाँ पे सेल्स अकाउंट लिखना है और फिर इसके बाद में एक हमें नरेशन लिख लेना है। नरेशन लिखने के बाद में हमें एक लाइन खींच लेनी है। याद रहे दोस्तों नरेशन में हमें क्या लिखना होगा, गुड सोल्ड टू सुशील इतना लिखना है। और यहाँ पे हमें इसकी सिर्फ अमाउंट लिख लेनी है, जैसे फाइव हंड्रेड रुपीज़ है तो फाइव हंड्रेड रुपीज़, और यहाँ पे भी फाइव हंड्रेड रुपीज़ लिख सकते हैं। तब बात कर लेते हैं आगे ट्रांजेक्शन की, आगे क्या ट्रांजेक्शन हो रहे हैं। तो आगे दोस्तों जो ट्रांजेक्शन हो रहा है वो हो रहा है paid for news. Paid for news यानी न्यूज़पेपर के लिए हमने पैसे चुकाए हैं। जब भी हम न्यूज़पेपर के लिए पैसे चुकाते हैं तो मैंने आपको बताया था जब यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, खर्चा हो रहा है, एक्सपेंसेस हमारे इंक्रीज हो रहे हैं। न्यूज़पेपर है वो हमारा एक्सपेंसेस है वो इंक्रीज हो रहा है, तो इसको हम क्या करेंगे, डेबिट करेंगे।
और दोस्तों दूसरी चीज़ हमारे क्या इफेक्ट हो रहा है, वो हो रहा है कैश अकाउंट, क्योंकि हमने पे किया है, पैसे उसको चुकाए हैं, पैसे हैं वो हमारे असेस्ड है, तब जो हमारा पैसा है वो क्या हो गया, असेस्ड। असेस्ड डिक्रीज होने पर उसको हम करेंगे क्रेडिट। तो यहाँ पे हम बेसिकली लिख लेते हैं सबसे पहली चीज़, सबसे पहला थर्ड नंबर इसको लगा लेते हैं transaction number three. Transaction number three लिखने के बाद में सबसे पहली चीज़ हमने आ रहा क्या हुआ, खर्चा हुआ। एक्सपेंसेस इंक्रीज होने पर हम लिख लेंगे न्यूज़पेपर का अकाउंट है, newspaper, newspaper account. Newspaper account क्या होगा, डेबिट होगा। और क्रेडिट क्या होगा हमारा यहाँ पे दोस्तों, कैश होगा, क्योंकि कैश हमारा डिक्रीज हुआ है, असेस्ट हमारी डिक्रीज हुई है। अब दोस्तों यहाँ पे कैश अकाउंट लिखने से पहले ये चीज़ याद ज़रूर रख लेना कि यहाँ पे नीचे हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है। लाइन ड्रॉ करने से पहले हमें यहाँ पे हमेशा एक नरेशन लिखना होता है, जो मैंने आपको बता दिया, पेड फॉर न्यूज़, आप ये भी लिख सकते हैं बीइंग पेड फॉर न्यूज़। अब यहाँ पे दोस्तों जो न्यूज़पेपर की अमाउंट है वो क्या दे रखी है, क्वेश्चन में मैंने लिखी है 200, तो यहाँ पे आप 200 लिख लेंगे। इसी प्रकार से दोस्तों जो मैंने आपको तीन क्वेश्चन सॉल्व करके बताए हैं और तीन क्वेश्चन है आपके नीचे मैंने दे रखे हैं, ट्रांजेक्शन है वो आप देख सकते हैं जाके, उसको आप खुद सॉल्व कीजिए और खुद सॉल्व करने के बाद में मुझे कमेंट में उसका जवाब जरूर बताइए कि आप क्या सोचते हैं कि उसका आंसर क्या होगा, वो कमेंट में मुझे सॉल्व करके बताइए। कमेंट में मुझे डायरेक्टली ये बता दीजिए कि कौन सा अकाउंट डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट होगा, तब भी मैं समझ जाऊँगा आपको काफ़ी हद तक सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी है। और कोई भी डाउट हो तो दोस्तों क्लियरली आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। और दोस्तों फिर भी अगर आपका डाउट सॉल्व नहीं हो रहा है, हो सकता है मैं कभी कमेंट मिस कर दूं, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पे कमेंट कर सकते हैं। वहाँ पे अगर आप मुझे मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली मैं श्योर है कि उसका जवाब मैं ज़रूर दूंगा। उसका लिंक नीचे कमेंट में आपको मिल जाएगा और आपको डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा। जो हमारा इंस्टाग्राम का यूज़र नेम रहने वाला है वो रहने वाला है रियल, फिर रियल टेक्निकल। आप देख सकते हैं स्क्रीन में मैंने आपको दिखा रखा है रियल टेक्निकल रहेगा और उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके इंस्टाग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।